गुड इवनिंग फ्रेंड्स आज एक और इंटरेस्टिंग केस देखते हैं, एक इंटरेस्टिंग रेमेडी के साथ। तो एक ये पेशेंट है जिसको UTERINE FIBROID था। UTERINE FIBROID काफ़ी बड़ा था, ठीक है। मतलब ये समझिए आप कि पाँच सेंटीमीटर का UTERINE FIBROID था, ठीक है। आ, शायद दो फाइब्रॉइड थे और इससे एक बड़ा फाइब्रॉइड भी था। तो इस पेशेंट को ना उस फाइब्रॉइड से ब्लीडिंग हो रही थी। तो एक्चुअली मैं वो पेशेंट काहे के लिए आई थी कि उसका जो पीरियड है बार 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 आ जा रहा है, ठीक है। तो वो ये कंप्लेंट लेके आई थी, ठीक है। तो ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा हो रही है, उसकी कंप्लेंट ये थी कि ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा हो रही है, आ, बार बार कभी भी पीरियड आ जाता है। और उसने सोनोग्राफी कराई तो उसमें UTERINE FIBROID बताया और डॉक्टर ने बताया कि उसी से ब्लीडिंग आपका हो रहा है। तो ये हेमोरेजिक फाइब्रॉइड था, ठीक है। तो अभी इसको लेके उसको जो प्रॉब्लम हो रही थी कि ब्लीडिंग हो रही है, शरीर में कमज़ोरी लग रही है, ताकत नहीं है, ब्लड निकलता जा रहा है, इतनी ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है, हैं। तो मैंने कहा तो इसको लेके क्या प्रॉब्लम है आपको? तो बोला ब्लीडिंग हो रही है, कमज़ोरी आ रही है, शरीर में अभी भी कमज़ोरी लगती है और कमज़ोरी आ रही है, तो और समझ में नहीं आ रहा कि ये क्या हो रहा है मेरे साथ, हम और कहीं कोई बड़ी समस्या ना बन जाए या कोई और बड़ी समस्या तो नहीं है। इवन मैंने कई सारे डॉक्टर को दिखाया तो उन लोगों ने कहा कि ये आपका UTERINE FIBROID बगैर मेडिसिन वो बगैर सर्जरी के ठीक नहीं होगा, तो इसको तो निकालना ही पड़ेगा। तो मैंने कहा क्या चिंता है, निकलवा लो आप। तो बोला नहीं, मुझे कोई आ, आ, मुझे ऑपरेशन नहीं करवाना है क्योंकि मुझे ऑपरेशन से डर लगता है, ठीक है, और कहीं कोई बड़ी बीमारी तो नहीं है अंदर ही अंदर। मैंने कहा और अच्छा और क्या लगता है आपको? तो बोला बॉडी में ताकत ही नहीं मिलती है, रोज़ की रोज़ ब्लड जाता है, रोज़ कमज़ोरी आ रही है। तो यदि मैंने ऑपरेशन कराया तो आप जानते ही हैं कि ऑपरेशन में ब्लीडिंग होती है, तो उसमें तो और ज़्यादा ब्लड लॉस हो जाएगा, इसीलिए मुझे ऑपरेशन नहीं करवाना है। तो मैंने कहा अभी सबसे ज़्यादा आपको क्या दिक्कत महसूस हो रही है? तो पेशेंट ने बोला कि सबसे ज़्यादा दिक्कत मेरे को यही है कि जो मेरी ब्लीडिंग हो रही है ये बहुत हैवी ब्लीडिंग है और बहुत ज़्यादा ब्लड जा रहा है ना, उससे मुझे कमज़ोरी लग रही है और उसी की वजह से मेरे को ना हाथ पैरों में भी दर्द हो रहा है, ठीक है, और काम करने में भी ताकत नहीं मिलती।
और घर में कोई काम करने वाला नहीं है, मैं घर में अकेली हूँ। तो मैंने कहा कि कैसे अकेली हो आप? तो बोला कि मेरे तो सासू माँ की भी डेथ हो गई है और जिनसे मेरे मेरे को काफ़ी लगाव था, ठीक है? और और उधर मेरे फादर की डेथ हो गई, उधर पे मेरे फादर भी नहीं रहे, ठीक है? तो इस तरीके से ये आ, मुझे अकेलापन महसूस होता है। इवन मैं वहाँ जाती हूँ, अपने मायके जाती हूँ तो वहाँ पर भी मुझे अच्छा नहीं लगता और यहाँ पर भी आ, मुझे अच्छा नहीं लगता। तो मतलब मैंने कहा कि आपको सबके बीच में ज़्यादा अच्छा लगता है, तो बोला हाँ, मुझे लोग लोगों से लोगों से बात करना, लोगों से मिलना जुलना, मुझे सब सबके साथ मिलजुल कर रहना अच्छा लगता है। तो मैंने कहा कि अभी टेंशन और क्या टेंशन हो रहा है? तो बोला कि टेंशन तो हो गई ना, मुझे तो आगे की चिंता है। इवन मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, बच्चों का क्या होगा, ये टेंशन भी रहती है। हम्म, मुझे कुछ हो गया तो मेरे बच्चों का क्या होगा, ये टेंशन भी रहता है, क्योंकि बच्चे छोटे छोटे हैं, वो कुछ कर नहीं सकते, उनको कौन संभालेगा। अभी बच्चे छोटे हैं लेकिन अभी मुझे ही देखना पड़ेगा नहीं, क्योंकि कोई है ही नहीं, तो मुझे ही उनकी शादी, पढ़ाई लिखाई, शादी, ये सब चीज़ें मुझे करनी पड़ेंगी। तो एक्चुअली मुझे तो फिट फाट रहना पड़ेगा, और यदि ये सब नहीं हुआ तो फिर मैं अब इनका कैसे हैंडल करूँगी, आगे ये सारी चीज़ें कैसे मैनेज करूँगी मैं। तो ये देख के मुझे बहुत ज़्यादा चिंता होती है। तो फिर फिर किसी मेरे एक फ्रेंड ने बोला कि आपसे मेडिसिन ले लूँ तो ठीक हो जाऊँगी, इसीलिए मैंने आपका पता किया और मैं आपके पास आई। तो मैंने कहा अभी सबसे ज़्यादा क्या प्रॉब्लम है? वो बोला पेशेंट ने कि सबसे ज़्यादा मेरे को कमज़ोरी है, ठीक है, कमज़ोरी है और कमज़ोरी को लेकर मुझे चिंता हो रही है कि मैं काम भी नहीं कर पा रही हूँ अपना, ठीक है, पीरियड भी इतना ज़्यादा आता है, कमज़ोरी कमज़ोरी आ रही है और ये ये समझ में नहीं आ रहा ये है, हो क्यों रहा है। इवन मुझे थायराइड के ये डॉक्टर ने बोला मुझे कि ये आपको फाइब्रॉइड है और फाइब्रॉइड कैसे हो गया मुझे समझ में नहीं आ रहा, ये हुआ क्यों आखिर, ठीक है। और और सबसे ज़्यादा है कि ये मुझे कुछ हो गया तो मेरे बच्चों का क्या होगा। तो मैंने कहा आप ऐसा क्यों सोचती हो आप कि आपको कुछ हो जाएगा? बोला डॉक्टर साहब मुझे ऐसे ही लगता रहता है कि कहीं कुछ मुझे हो जाएगा, कहीं कुछ भी प्रॉब्लम हो सकती है मेरे साथ, ये एक डर बना रहता है। मैंने कहा कि किस चीज़ का डर रहता है? बोला मुझे नहीं पता कि किस चीज़ का डर है, पर कभी कभी ऐसा लगता है कि मुझे कुछ भी हो सकता है। तो फिर मैंने पूछा कि इतनी टेंशन क्यों ले रही हो आप, अभी तो आपके इतने छोटे छोटे बच्चे हैं। बोले डॉक्टर साहब वो चिंता तो करनी ही पड़ती है ना, माँ हूँ ना, मुझे चिंता तो रहती है, भले छोटे छोटे बच्चे हैं लेकिन अभी इनके ही भविष्य के बारे में मैं सोच रही हूँ, कि इनको पढ़ाना लिखाना, अभी तो ये बड़े हो जाएँगे, फिर इनका एजुकेशन, इनकी शादी विवाह और इनके आगे का सब तो मुझे ही सोचना है ना, कौन करेगा। तो मैंने कहा कि और और कोई तकलीफ़? बोला कि कमर में भी दर्द रहता है मेरे को, आ, कुछ अच्छा नहीं लगता है, कोई कुछ बोले तो भी अच्छा नहीं लगता है, ठीक है, और पीरियड आता है तो मुझे और टेंशन होती है, ठीक है, मतलब ऐसे टेंशन नहीं होती, फिर जैसे पीरियड आ जाता है तो फिर मुझे और टेंशन मेरी बढ़ जाती है कि लो पीरियड फिर आ गया और फिर इसमें बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो जाएगी। फिर मैंने पूछा कि और, और कुछ हो तो बताओ। बोला बस वही है, सबसे ज़्यादा तो ये टेंशन है, एक तो कमज़ोरी बढ़ रही है और उठने की ताकत नहीं मिलती क्योंकि इतनी ज़्यादा ब्लीडिंग हो जाती है, और यदि हो गया तो फिर क्या होगा मेरा, ठीक है। तो इस केस को ना, बहुत इंटरेस्टिंग केस है, इस केस को समझते हैं, ठीक है, थोड़ा गूगली केस है बट इसको समझते हैं। बट एक पॉइंट है जहाँ पे आपका डायरेक्ट रेमेडी आपको पकड़ में आ सकता है, ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखना चाहिए और ये पॉइंट मैं आपको बोलता हूँ। तो इसमें सबसे ज़्यादा है ना कि ये जो पेशेंट है, इस पेशेंट को, इस पेशेंट को इवन ट्यूमर तो है उसको पता है, लेकिन अभी भी उसको ऐसा लगता है कि ट्यूमर क्यों हुआ है मुझे समझ में नहीं आ रहा, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा इस पेशेंट को ना एंजाइटी इन the dark, ठीक है, सताए जा रहा है कि ये क्यों हो रहा है और जो हो रहा है उसकी वजह से क्या हो जाएगा, ठीक है। तो फियर will happen something, कुछ भी हो जाएगा। दूसरा, ब्लड और कम हो जाएगा, तो फियर ऑफ पॉवर्टी। तो इस रूब्रिक को आपको कई जगह इस्तेमाल करना है। Fear poverty of, fear poverty of. कई सारे पेशेंट आते हैं, पाइल्स के पेशेंट आते हैं, उनको ना, उनको क्या होता है कि बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग जा रही है, ठीक है। अभी दो तीन दिन डॉक्टर साहब बहुत कम ब्लीडिंग थी, तो इवन हफ्तों से ब्लीडिंग तो हो रही है लेकिन थोड़ी थोड़ी थी, अब ज़्यादा होने लगी है डॉक्टर साहब। तो आप पूछिए ज़्यादा हो रही है तो, तो डॉक्टर साहब ज़्यादा ब्लीडिंग हो जाएगी तो फिर कमजोरी आ जाएगी ना, तो this is fear poverty of, ठीक है। अभी तक आपके पास एक करोड़ रुपए थे, आपने खर्च किए, लेकिन अब जब आप, आपको लगने लगा यार कि अब तो ज़्यादा ही खर्च हो जाएगा, तो ये फिर और फियर पॉवर्टी, ठीक है, मेरे पास जितना था उससे धीरे धीरे आप कम होते चले जा रहे हैं, ठीक है। कई पेशेंट बोलेंगे डॉक्टर साहब मेरे बाल गिरते जा रहे हैं, ठीक है, फिर तो बाल और कम हो जाएँगे। तो all these are the examples of fear poverty. तो फीमेल पेशेंटों में और ये जो इस तरीके के पेशेंट होते हैं जिसमें कुछ लॉस होने का डर रह-, रहता है, वो फियर पॉवर्टी कहलाता है, ठीक है। तो दो रूब्रिक हमने लिया। तीसरा रूब्रिक फियर डिल्यूजन फ्रॉम, उसको तरह तरह के एहसास हो रहे हैं और उनसे लेके वो डर रही है, और डर सबसे ज़्यादा है और उसको चिंता है, ठीक है, उसको डर भी है और उसको चिंता भी है।
तो एंजाइटी फियर विथ ये रूब्रिक ले सकते हैं, बट पता नहीं उसमें रिमेडी है कि नहीं है, ठीक है। तो ये कई बार ऐसा होता है कि रूब्रिक पेशेंट के सिनेरियो में दिखता है कि उसको ऐसा रूब्रिक लगाया जा सकता है, लेकिन वो पेशेंट मैं वो रिपर्टरी में कई बार नहीं होता है, ठीक है। तो दूसरे रूब्रिक हम ढूंढेंगे इस केस में। तो हो, ये एक बढ़िया रूब्रिक है इसमें, इम्पेशेंस चिल्ड्रंस अबाउट, ठीक है। अभी आप देखिए यही कहलाता है इस रेमेडी का इम्पेशेंस चिल्ड्रंस अबाउट। अभी बच्चे कितने साल के हैं? जो भी पेरेंट, जो भी पेरेंट छोटे-छोटे बच्चों को लेकर के अपने, अभी बच्चा पैदा हुआ छः महीने का है, अभी से उसने प्लानिंग शुरू कर दी, ठीक है। अभी से उनकी इतनी ज़्यादा अभी पढ़ाना लिखाना ऐसा वैसा ये शादी ब्याह ये सब है ना, तो this is impatient childrens about, ये रूब्रिक आपको ध्यान में रखना चाहिए। तो ये लेडी अभी से उनकी इतनी ज़्यादा फिक्र है कि पढ़ाना लिखाना है, है ना, अभी इतना छोटा सा बच्चा है, अरे आपको कल का परसों का सोचना चाहिए। तो ये जो पेशेंट होते हैं काली, जो ये काली कार्ब रेमेडी, एक्चुअली में काली कार्ब रेमेडी है, उसके जो पेशेंट होते हैं वो इस तरीके से सोचते हैं, ठीक है। और मुझे ही करना है, कोई करने वाला नहीं, मुझे करना है, तो this is responsibility too strong, ठीक है। केयर वरीज फुल ऑफ, दूसरों का अपने बच्चों का ध्यान रख रही है, अपने इन लॉज का, पेरेंट्स का, सबका ध्यान रखती थी ये, तो केयर वरीज फुल ऑफ, ठीक है। एंजाइटी फ्यूचर अबाउट, आगे क्या होगा, ठीक है, आगे की चिंता है इसको। तो ailment from death of, death of parents, तो यहाँ पे भी उसकी, अ, उसका क्लोज रिलेटिव एक्सपायर हुआ और वहाँ पे भी उसका क्लोज रिलेटिव एक्सपायर हुआ, ठीक है। और इसमें एक चीज़ और है कि इसमें कॉन्फिडेंस की कमी है, ठीक है। तो इसको क्या होता है कि, उम, इसको मतलब इतना इसमें ऐसा नहीं है कि कर तो लूँगी, लेकिन वो हेजिटेट हो रही है कि वो मतलब एक काइंड ऑफ एंटीसिपेशन कि मुझे ये सब करना कैसे होगा, क्या होगा, ठीक है। करना तो चाह रही है, रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रही है, लेकिन उसमें उसको इतना कॉन्फिडेंस नहीं है कि मैं कर लूँगी, ऐसा नहीं है इसके साथ। तो all these are the rubric of remedy Kali carb, ठीक है। तो ये काली कार्ब ये एलिमेंट फ्रॉम एंटीसिपेशन, ठीक है, इसमें भी आपको काली काली कार्ब दिखाई देगा, ठीक है। कंपनी डिजायर, उसने बोला ना कि मुझे अभी तो ये मतलब लोग ही नहीं है घर में, तो मुझे तो लोगों से बात करना, मिलना जुलना ये सब अच्छा लगता है, तो ये company company desire family of, लोग घर में लोग होते हैं तो मुझे अच्छा लगता है। और अभी तो मेरी सासू माँ एक्सपायर हो गई, उधर फादर एक्सपायर हो गए, ठीक है। तो ailment from death of loved one, specially parent father. तो ये सारे जब आप रूब्रिक लगाते हैं तो आपकी रेमेडी काली कार्ब आती है। तो काली कार्ब रेमेडी बहुत इंटरेस्टिंग रेमेडी है, ठीक है। तो स्पेशली ये जो रेमेडी है फोर्थ फोर्थ पीरियोडिक टेबल में जाएंगे आप तो फोर्थ ग्रुप का रेमेडी है, ठीक है, पीरियोडिक पीरियोडिक टेबल पे। तो फोर्थ कॉलम का रेमेडी है, ठीक है। तो इस रेमेडी में ना रिस्पॉन्सिबिलिटी, ड्यूटी, ठीक है, ये सब आपको बहुत ज़्यादा मिलेंगे, लेकिन साथ में कॉन्फिडेंस की कमी मिलेगी, ठीक है। तो होता क्या है, ये जो इस लाइन के जो इसमें ड्यूटी, टास्क, परफॉर्मेंस, ये सब आपको देखने को मिलेगा। परफॉर्म करना है, ड्यूटी है, ठीक है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है इनको, और इनको जिम्मेदारी लेना है, अपने घर परिवार वालों की जिम्मेदारी इनको लेनी पड़ती है, ठीक है। जैसे इस केस में आपने देखा, तो ये जो पेशेंट होते हैं ना, उसको परफॉर्म करने के लिए तैयार रहते हैं, लेकिन इनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है, ठीक है। जैसे छोटा भाई, तीन चार भाई हैं फैमिली में, एक ही पेरेंट्स के तीन चार ब्रदर हैं, ठीक है, या फोर ब्रदर। तो जो एल्डर सिबलिंग है, पापा कुछ करते नहीं हैं, ठीक है, या तो उनकी छोटी मोटी किसानी है, या तो वो ड्रिंक करके आके सो जाते हैं। तो अभी जो ये जो बच्चा है बड़ा एल्डर सिबलिंग, उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी ही पड़ेगी और आ जाती। अब ऐसे करके रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है, ठीक है। तो ये ली हुई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, ये उसको फोर्सली लेना पड़ता है, ठीक है, कि मैं नहीं करूँगा तो कौन करेगा, पापा तो करने से रहे, इसलिए तो ये इसलिए काली कार्ब की बैक टूटती है, इसलिए Kali carb is a wonderful remedy for lower back pain. तो ओवर बर्डनड हो जाते हैं ये patient, Kali carb actually over burdened patient हो जाते हैं, ठीक है। तो इनको कमर में दर्द आता है, तो ओवर बर्डनड यहाँ से होते हैं वो, ठीक है, रिस्पॉन्सिबिलिटी ले ले करके।
आ जाती है, उनको करना पड़ता है, परफॉर्म करना ही पड़ेगा फैमिली के लिए, इन्वायरमेंट अपने घर के लिए उनको करना पड़ता है और रिस्पॉन्सिबिलिटी फिर उनको बियर करनी पड़ती है, ठीक है। लेकिन अब एक बच्चे को आपने बोझा लाद दिया और उसमें उतनी कैपेसिटी नहीं है तो फिर ये टूट जाते हैं, इसीलिए ये लोग फिर बीमार पड़ते हैं, इसलिए इनकी कमर टूट जाती है, ठीक है। तो इसीलिए इनमें एंटीसिपेशन एंजाइटी मिलेगी, क्योंकि इतना कॉन्फिडेंस तो है नहीं, confidence want of self confidence में मिलेगा, ठीक है। और यही जो पेशेंट होते हैं फिर क्योंकि इनका फोर्थ कॉलम में होना ही इनका प्रॉब्लम होता है, ठीक है, क्योंकि वो फिर रिजिड हो जाते हैं, रिजिडिटी, ठीक है। तो काली कार्ब फिर अपने ट्रेडिशन को लेके चलते हैं, ठीक है, मेरी फैमिली को ऐसा, मेरी फैमिली का नाम ख़राब नहीं होना चाहिए, मैं उनके उनके हिसाब से परंपरा को लेकर के ये लोग चलते हैं, क्योंकि इनको अपने जो जो परिवार में आई हुई जो क्वालिटीज़ हैं, जो फैमिली की परंपराएं हैं, उनके बीज को ये आगे आगे तक पहुंचाना चाहते हैं, तो ये उसको भी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझते हैं, तो फिर वो उसको ही लेके चलते हैं, इसलिए वो रिजिड हो जाते हैं, इसीलिए वो बैंड नहीं हो पाते, ठीक है। तो रिजिडिटी, ड्यूटी ओरिएंटेड, रूटीनिस्टिक जो इसके की फीचर्स हैं वो काली काली ग्रुप की टोटल फीचर्स हैं, ठीक है। अभी इस पे आप फास्फोरस जोड़ देंगे तो काली फॉस आ जाएगा, तो काली म्यूर आ जाएगा, म्यूरेटिकम, मदर, मदरली, जो मदरली वुमन होती है, मतलब वुमन्स तो सभी हैं, लेकिन जिनको मदर, ठीक है, वो अपने सारे सिबलिंग्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं, जैसे कि बड़ा भाई, लेकिन अंतर यहाँ पे है फास्फोरस चिली, म्यूरेटिकम हॉट, दोनों काम वही करते हैं, लेकिन आपको पेशेंट हॉट पेशेंट है तो आपको म्यूरेटिकम देना है और चिली पेशेंट है तो आपको फास्फोरस देना है। तो फास्फोरस को आपको देखो, फास्फोरस का थोड़ा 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 शेड मिलेगा आपको कि वो जो फास्फोरस काफ़ी वाइविशियस मिलेगा, दूसरी तरफ काली के कैरेक्टर लेके चलेगा, ठीक है, ड्यूटी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये लेके चलेगा, लेकिन दूसरी तरफ फास्फोरस की जो अपनी थीम है वो लेकर के चलेगा। क्या लेके चलेगा वो? कि उसको गाना बजाना, घूमना फिरना, ठीक है, दोस्ती करना, एंजॉय करना, ये सब उसको काफ़ी पसंद होता है। तो ये सब मिलके उसको काली फॉस बनाता है। दूसरा पार्ट होता है म्यूरेटिकम। तो काली तो अपना जो ड्यूटी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये सब है, ठीक है। दूसरी तरफ म्यूरेटिकम जो मिलता है तो उसका मदरहुड, ठीक है, वो अपने जो यंगर सिबलिंग्स होते हैं उनका पालन पोषण करती है। म्यूरेटिकम मतलब मदर, ठीक है, तो उनको नर्चरिंग करती है, उनको पढ़ाती है, लिखाती है, बड़ा करती है, मतलब ये अपने सिबलिंग्स की ममा होती है, ठीक है।
और फिर उनमें कन्फ्लिक्ट आता है कि सेल्फ पिटी, अभी अभी मैंने किया तो ये मेरे को भविष्य में करेंगे, ये लोग मेरे मेरे को करेंगे, मेरा भी करेंगे। और फिर बाद में ये लेडी डिसअपॉइंट होती है क्योंकि इसको वापस उसके सिबलिंग भूल जाते हैं, ठीक है, कि ये कौन है। तो फिर इसको हमेशा ये सैड रहती है कि मैंने तो लोगों के लिए इतना किया और ये लोग मुझे क्या कुछ नहीं कर रहे मेरे साथ, ठीक है। तो इसको फिर खुद के ऊपर दया आती है। तो ये काली म्यूर हो गया, काली फॉस हो गया, काली सिलिकेटा, काली सिलिकेटा में सिलिकेट का ट्रेट्स मिलेगा आपको, ठीक है। इमेज कॉन्शियस, जो इधर काली वाला पार्ट तो चलता रहेगा, लेकिन उधर इमेज कॉन्शियस, कॉन्फिडेंस तो वैसे भी सिलिका में कम है, लेकिन मैं कोई ऐसा काम ना कर दूं कि लोग मुझे कुछ कहें। तो fear of pin, sensitive to opinion of others, ये सब में बहुत ज़्यादा सिलिकेटा, और silicata is also chilly remedy, ठीक है। तो काली सिलि, काली सल्फ, तो सल्फर, सल्फर की फिलोसफी मिल जाएगी वहाँ पर। तो ये सारी रेमेडीज़ आपको आपके क्लिनिक, क्लिनिकल प्रैक्टिस में बहुत इंपॉर्टेंट है। और थोड़ा सा आप ये पार्ट ध्यान में रखिए, जब आपको लगता है कि ये और ये, तो कॉम्बिनेशन आप प्रिस्क्राइब कर सकते हैं, ठीक है, और वंडरफुली रिजल्ट देते हैं। तो सल्फर का जैसे काली सल्फ, तो वहाँ सल्फर के ट्रेट्स मिलेंगे, फिलोसफी, जेनरस, और बिजनेस टॉक्स में भी मिल सकता है, बार्गेनिंग में भी मिल सकता है, किसी भी फॉर्म में मिल सकता है, और वो भी बहुत फैमिली की केयर करता है सल्फर, ठीक है। तो सल्फर हॉट है, तो इधर दो हॉट देख लिया अपन ने और दो चिली देख लिया, तीन चिली देखी, फास्फोरस और फास्फोरस देखा, काली आर्स, काली आर्स भी है एक, तो काली अलॉन्ग विथ आर्सेनिक के सिम्टम, आर्सेनिक, आर्सेनिक की एंजाइटी, अरे बाप रे ये क्या हो गया, कैसे हो गया, कैसे ठीक होगा डॉक्टर साहब, अभी की अभी ठीक कर दो, जल्दी ठीक कर दो। और उधर ये, ये वाला पार्ट आपको काली लेके आएगा, ठीक है, सिलिक आर्सेनिक पार्ट लेके आएगा। लेकिन वो जब आप घर के बारे में पूछेंगे तो बहुत, डॉक्टर साहब मेरा तो सुबह से उठना, मैं बहुत बढ़िया एक फंगस का केस शेयर करूंगा, ठीक है, उसका काली आर्स से ठीक हुआ था पूरा होल बॉडी फंगस, ठीक है। तो सेम ऐसी था, एक छोटा सा इसको पिंपल हो गया, पता नहीं क्या हो गया, कैसे हो गया, कि कब ठीक होगा, ठीक होगा कि नहीं होगा डॉक्टर साहब, इसको ठीक करो, जल्दी से ठीक करो, तो पूरा आर्सेनिक लग रहा है। जब इसका बैकग्राउंड समझा तो पूरा सुबह से उठती है, किसी का सब अपने रिलेटिव में सबका करती है, एक टाइम टाइम फिक्स, तो रूटीनिस्टिक ड्यूटी ओरिएंटेड काली और आर्स मिला के मैंने उसको काली आर्स दिया था। तो this is also little about all these Kali and Kali carb, ठीक है। तो दोस्तों ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन है regarding Kali and Kali group medicine. तो आपको लगा हो अच्छा तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, और those who want to learn actually homeopathy and this kind of homeopathy, तो this is very easy to prescribe the remedy and आपके लिए भी अच्छा है, पेशेंट के लिए भी अच्छा है, सबके लिए अच्छा है। तो इसको लर्न करिए, माइंड मेथड को लर्न करिए। And those who are interested actually, तो वो मेरे को कॉल कर सकते हैं। एक्चुअली मैं ऑनलाइन क्लास भी देता हूँ, तो those who are those who are interested, क्योंकि सभी चैनल्स देखते हैं लेकिन they don't want to learn, ठीक है। तो जिनको आता है तो वो अच्छी बात है, वो अपना करें, जिनको नहीं आता है तो वो सीखिए। आप एक महीने में भी आपका बहुत बड़ा चेंज आ जाएगा, एक साल में आपका सब कुछ बदल जाएगा, आपका प्रैक्टिस बदल जाएगा, आपके रिजल्ट्स अच्छे आएंगे, ठीक है। तो this is little about from my side. Thank you, thanks for watching.